नमस्कार, जोहार, मैं हूं विश्राम। आप देख रहे हैं Ubharta Jharkhand. आज देखेंगे कल, आज देखेंगे कल। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आपके साथ एक ऐसे विषय के बारे में मैं आपसे चर्चा करने वाला हूं और वो है कुड़मी आदिवासी नहीं है। थंबनेल में देख के आगे पता चल गया होगा कि कुड़मी आदिवासी नहीं है। यार आप क्या बोल रहे हैं, आप ये सवाल करोगे, लेकिन मैं सच्चाई बता देना चाहता हूं कि आखिर कुड़मी जनजाति महतो आदिवासी नहीं है। पिछले जब मानव श्रृंखलाएं बनाई गई थी रांची में, और उस स्थिति में कुड़मी जनजाति के समुदाय भी सरना धर्म कोड को लेकर के उपस्थित हुए थे और पिछले कई साल से भी कुड़मी जनजाति आदिवासी समुदाय में आने के लिए कोशिश कर रहा है और खुद को आदिवासी जनजाति में हिसाब लेने के लिए अपना प्रदर्शन, अपना मांग कर रहे हैं। तो ऐसा में कुड़मी जनजाति, ऐसा में महतो जनजाति आदिवासी है या नहीं, हम इसी के बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। शुरू से अंत तक वीडियो को देखते हो, इसके लिए भी धन्यवाद। दोस्तों, जब भी देखते हैं आदिवासी जनजाति, जहां तक देखते हैं आदिवासी जनजाति की परंपरा, आदिवासी जनजाति की रीति रिवाज, आदिवासी जनजाति की सभ्यता में टोटेम जिसे कहा जाता है किली, जिसे कहा जाता है गोत्र को सर्वमान्य, सर्वप्रथम, सर्वश्रेष्ठ माना गया है और आदिवासी की यही पहचान है, आदिवासी की यही एक निशानी है कि आदिवासी अपने गोत्र पे नहीं, अपनी टाइटल, अपनी किली पे रहते हैं। किली जिसे आदिवासी की पहचानता होती है, जिसे आदिवासी पहचानती है और उसी से ही आदिवासी लोग जाना जाता है कि ये आदिवासी है, ये कौन है। जहां तक देखते हैं कुड़मी जनजाति भी टोटेम पे रहते हैं, बहुत सारे ऐसे टोटेम पाए जाते हैं कुड़मी जनजाति में, लेकिन ऐसे में उन लोग को लगता है कि हम लोग भी आदिवासी लोग हैं, हम लोग भी आदिवासी जनजाति हैं। आज आदिवासी होने के लिए कोई आपत्ति नहीं है, किसी को आपत्ति नहीं है, लेकिन आदिवासी होते हुए बहुत सारे ऐसे परंपराएं आदिवासी की है, उसको फॉलो करना, उसको अनुसरण करना, उसको मानना अनिवार्य है और अति आवश्यक है। ऐसा में जब देखते हैं कि आदिवासी जब रीति रिवाज में जब देखा जाता है, क्योंकि महतो कुड़मी परंपरा में देखते हैं जहां उसकी घर या फिर उसकी आंगन या फिर उसकी रीति रिवाज, उसकी पूजा पद्धति पर अगर आप उस पर नजर डालोगे तो आपको पता चल जाएगा ये आदिवासी है या कौन। सच में यही अंतर है। अगर आदिवासी की मैं बात कर रहा हूँ कि आखिर आदिवासी है या नहीं, आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। जब देखते हैं आदिवासी की परंपरा, आदिवासी की रीति रिवाज को, अगर रीति रिवाज पर अगर आप नजर डालोगे तो आप पाओगे कि आदिवासी सरुल परब, कर्मा परब, सोहराई, फागुन, ऐसे ही बहुत सारे त्यौहार हैं उसको सर्वमान्य सर्वप्रथम माना गया है और उसको अपना परंपरा में सजाते संवारते हैं और अपना परंपरा मनाते हैं उस त्यौहार पर्व को। जहाँ तक देखते हैं कि आदिवासी, आप लोगों ने सुना है, आप लोगों को तो ये समझ में आ गया होगा कि आदिवासी प्रकृति पूजक है, यानी कि मूर्ति की पूजा नहीं करती है या फिर किसी मंदिर में पूजा नहीं करते हैं। आप लोग को ये समझ में आ गया। लेकिन आदिवासी किसी देवी किसी देवता को पूजा नहीं करता है। आपने सही सुना। और सच में आदिवासी मंदिर में पूजा नहीं की जाती है, उसकी आराधना सरना में पूजा आराधना होती है आदिवासी जनजाति के लिए। और उस जनजाति समुदाय के लिए अपने पूर्वजों को गाड़ते हैं सत्संग में और अखाड़ा में नाचते हैं और बच्चों को अपनी शिक्षा देते हैं, जो भी वो तो आप समझ में आ रहा होगा। ऐसे स्थिति में जब भी देखते हैं कुर्मी जनजाति में बहुत सारे कुर्मी जनजाति खुद को आदिवासी में हिसाब किताब तो कर लेते हैं, लेकिन ऐसा ही कुर्मी जनजाति बहुत सारे समुदाय में आदिवासी की परंपरा को दिखाई नहीं देती है, आदिवासी की परंपरा को उस पर दिखता ही नहीं है। लेकिन ऐसा स्थिति में उसको आदिवासी किस तरह से, कैसे, क्यों आदिवासी की कैटेगरी में रखा जाएगा। जहां तक देखते हैं आदिवासी मंदिर में पूजा नहीं करते हैं, मतलब मंदिर में जितने भी देवी देवता, माँ शिव पार्वती, दुनिया भर का पूजा पद्धति आदिवासी नहीं करते हैं। तो ऐसे स्थिति में कुर्मी जनजाति के लोगों के बीच में, महतो जनजाति के लोगों के बीच में भी ये मूर्ति, ये मंदिर में पाए जाने वाले देवी देवता पाए जाते हैं। तो ऐसा में क्या लगता है ये आदिवासी हैं या नहीं? जहां तक देखा जाता है, अगर आप आदिवासी की पहचान के बारे में अगर आप देखना चाहते हैं तो आप देवी देवता हिंदू धर्म जो मानने वाले देवी देवताओं को जो नहीं मानता है उसके घर में ऐसे फोटो नहीं लगी होती है, समझ लेना वो आदिवासी है। अगर किसी आदिवासी के घर में अगर आप जाओगे या फिर किसी के घर में जाओगे, अगर आप ऐसे देवी देवता शिव पार्वती माँ काली दुनिया भर का देवी देवता अगर आप उसके घर परिवार में अगर आप देखोगे, समझ जाना वो हिंदू है, समझ जाना वो हिंदू है, क्योंकि उसकी जिंदगी उसकी परंपरा हिंदू पद्धति पर चलती है, जिसके कारण वो अपने घर पे ऐसे देवी देवताओं को रखता है। और यही पहचान होती है, सबसे बड़ी पहचान। अगर आपको भी आदिवासी के बारे में भी, अगर आप आपको भी आदिवासियों के बारे में पहचान आपको चाहिए तो आदिवासी के घर में भी अगर आप ऐसा ही देवी देवता शिव पार्वती राम भगवान ना जाने दुनिया भर का देवी देवताओं को अगर आप आदिवासी के घर में अगर आप देखते हो, समझ जाना वो हिंदू पद्धति में जीता है, हिंदू पद्धति में मरता है। क्योंकि सबसे बड़ी पहचानता आदिवासी प्रकृति पूजक मानता है और वो मंदिर में पूजा नहीं करते हैं। आदिवासी मंदिर में पूजा नहीं करते हैं, आदिवासी मंदिर की देवी देवता को अपना ईश्वर नहीं मानते हैं। ऐसा ही बहुत सारे कर्मकांड है जिसके आपको पता चल जाएगा कि आदिवासी हिंदू है या फिर आदिवासी है। और आदिवासी की सभ्यता में आदिवासी की परंपरा के अनुसार अपने पूर्वजों को गाड़ते हैं, जलाते नहीं हैं। अपने पूर्वजों को जलाते नहीं है, बल्कि सत्संग में गाड़ते हैं। लेकिन ऐसा ही बहुत सारे कर्मकांड हैं जिसके चलते आज आदिवासी लोग ऐसे चीज़ों को फॉलो करते आ रहे हैं। क्या अगर आदिवासी अगर आदिवासी हिंदू धर्म में जाएगा तो क्या वो लोग अपने पूर्वजों को जलाएंगे क्या? मैं जानना चाहता हूँ, अपने पूर्वजों को जलाएंगे क्या? अगर आप वाकई हिंदू धर्म में जा रहे हैं या फिर हिंदू धर्म में हैं तो ये व्यवस्था ऐसा ही कई कर्मकांड है जो कि आदिवासी की पद्धति से और हिंदू धर्म की पद्धति से हंड्रेड परसेंट आकाश पाताल का भिन्नता है। और खास बात यह है कि आदिवासी अपनी पुहान पुरोहित द्वारा पूजा पद्धति को संपन्न किया जाता है, लेकिन हिंदू धर्म में ब्राह्मण पंडित द्वारा पूजा पद्धति को संपन्न किया जाता है। तो ऐसे ही बहुत सारे कर्मकांड है जो कि आकाश पाताल का भिन्न दिखाई देता है हिंदू और आदिवासी में। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोगों को कंफ्यूजन है, बहुत सारे ऐसे लोग कंफ्यूज में है, बहुत सारे ऐसे लोग कि हिंदू आदिवासी कौन है। मैं उसकी पहचान मैं आपको बता देता हूँ। अगर कोई आदिवासी के घर में भी अगर आप हिंदू धर्म की देवी देवताओं की फोटो अगर आप पाओगे तो समझ जाना वो हिंदू पद्धति में जीता है, समझ जाना वो हिंदू पद्धति में जीता है और वो शायद मेरे ख्याल से अपने पूर्वजों को जलाएंगे, क्योंकि आदिवासी की परंपरा है कि अपने पूर्वजों को गाड़ते हैं और उस सत्संग में तेल माल्यार्पण होता है, जहां खरसवां गोलीखंड में यही आदिवासी की परंपरा के अनुसार तेल माल्यार्पण होती है। और यही पहचान है कि वो आदिवासी अपने पूर्वजों को सत्संग में गाड़ते हैं। बहुत सारे कर्मकांड है ऐसे आदिवासी ना जानने की वजह से, अपनी पद्धति को ना परिभाषित करने की वजह से अपनी पहचान को खो बैठे हैं, ऐसे बहुत सारे आदिवासी हैं। लेकिन आज हमारे झारखंड में आदिवासी जनजाति ऐसे चीज़ों को समझने लगी है, ऐसे चीज़ों को जानने लगी है। तत्पश्चात ये हो रहा है कि आज आदिवासी हिंदू नहीं है, ये तो नारा तो लगाई गई है कि आदिवासी हिंदू नहीं है। अब देखना ये होगा कि आदिवासी कौन सी धर्म में जाती है या फिर कौन सी पद्धति को मानती है जिसे अपनी आदिवासी अपनी पूर्वज की परंपराओं को बचाने में, अपने पूर्वज की परंपराओं को, रीति रिवाज को बचाने में खुद साबित कर सकती है। ये तो देखने वाली बात है कि जब बात होती है कि आदिवासी हिंदू नहीं है, ये तो उन्होंने कहा दिया कि आदिवासी हिंदू नहीं है, लेकिन आदिवासी किसी मंदिर में पूजा जाने वाले देवी देवताओं को नहीं मानता है, वो अपने भगवान को नहीं मानता है। अगर ऐसा आदिवासी कोई मानता है, समझना वो हिंदू पद्धति में जीता है और हिंदू पद्धति में अपने पूर्वजों को गाड़ते हैं और उसकी जो भी पूजा पद्धति ब्राह्मण द्वारा की जाती है। और ऐसा ही कई सारे पद्धति है जो कि हिंदू और आदिवासी से भिन्नता है। तो ये जानकारी आपको कैसा लगा हमारा Ubharta Jharkhand में, ऐसा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ फिर आऊंगा। तब तक के लिए जोहार झारखंड।